Morning all of you. How are you? I hope you all are fantastic. आज हम ईवीएस का चैप्टर 15 Communication का आगे का पार्ट करेंगे। आशा करती हूँ आप सभी को अच्छे से समझ आया होगा। तो कल हमने क्या पढ़ा था? Communication क्या होता है? Communication मीन्स संचार। तो इसमें हम क्या करते हैं? आपस में बातचीत, यानी कि हम अपने जो मैसेज हैं, हम जो अपने मन की बात है उसको एक दूसरे तक पहुंचाते हैं और दूसरों के मन की बात को जानते हैं। और इसमें हमारे अलग-अलग स्किल्स वर्क करते हैं। जैसे हमारे फोर मेन स्किल्स इसमें कौन-कौन से रहते हैं? Listening, speaking, reading and writing. तो ये फोर मेन स्किल्स यूज़ करके हम कम्युनिकेट करते हैं आपस में, ठीक है। और इसमें हमने क्या पढ़ा था कि हमारी जो साइन लैंग्वेज होती है वो भी इसमें वर्क करती है, और समटाइम हम जेस्चर्स का यूज़ करके भी आपस में कम्युनिकेट करते हैं, संकेत द्वारा, किसी को इशारे से बुलाना। तो इस टाइप के ये किस में आते हैं? साइन लैंग्वेज में। Okay, I hope you understand. You will open your book, chapter number 15, Communication, page number 104. I hope you have opened. Let's start. Communication by speaking, hearing, यानी कि हम सुनकर और बोलकर कैसे कम्युनिकेट करते हैं, इसके बारे में अब हम पढ़ेंगे। Telephones can be used to talk to people living away from each other, यानी कि टेलीफोन्स का यूज़ करके हम जो दूर बैठे जो लोग होते हैं, जो हमसे दूर रहते हैं, तो हम उन लोगों से बातचीत कर पाते हैं टेलीफोन से। We can call on a landline which is fixed to a place और ऑन अ मोबाइल और सेलुलर फ़ोन। तो दो टाइप के फ़ोन हैं, कौन-कौन से? एक तो लैंडलाइन फ़ोन और एक हमारा है सेलुलर फ़ोन। जो लैंडलाइन फ़ोन होता है वो एक ही जगह पर फिक्स रहता है, लेकिन जो मोबाइल है या सेलुलर फ़ोन है वो वायरलेस होता है, वो एक जगह पे फिक्स नहीं होता। Okay, we can talk on a mobile phone even when we are moving about, यानी कि जो हमारा मोबाइल फ़ोन होता है उससे हम चलते फिरते भी बात कर सकते हैं, ठीक है।
Through a mobile we can also send messages of words and pictures and even music और videos to other mobile phones. और मोबाइल फ़ोन की हेल्प से हम मैसेज भी सेंड कर सकते हैं, टेक्स्ट मैसेज, हम पिक्चर्स भी सेंड कर सकते हैं, अपनी फ़ोटो वगैरह भी सेंड कर सकते हैं और उसमें हम जो सॉन्ग्स हैं, म्यूज़िक है वो भी आ, सुन सकते हैं और वीडियोस भी देख सकते हैं। ओके, और दूसरे जो अदर फ़ोन है उसमें हम सेंड और रिसीव भी कर सकते हैं, यानी कि हम उसमें मैसेज भेज भी सकते हैं, वीडियो भी भेज सकते हैं और जो वीडियो है दूसरे की रिसीव भी कर सकते हैं। Okay, modern mobile phones are called smartphones. जो हमारे आजकल जो मॉडर्न जो मोबाइल फ़ोन्स हैं उनको हम क्या बोलते हैं? स्मार्टफोन्स। आप इसको अंडरलाइन करेंगे, modern mobile phones are called smartphones. जो आजकल जो हमारे मोबाइल फ़ोन्स यूज़ हो रहे हैं उनको हम स्मार्टफोन भी बोलते हैं। As they can perform many functions, क्योंकि उसमें हमारे बहुत सारे फंक्शन होते हैं, हम उसमें कैलकुलेटर का भी यूज़ कर सकते हैं, हम म्यूज़िक भी सुन सकते हैं, हम नेट भी चला सकते हैं, ओके, हम बात भी कर सकते हैं, हम व्हाट्सएप से चैटिंग भी कर सकते हैं, हम वीडियो कॉलिंग भी कर सकते हैं और हम इसमें जो हमारी वॉइस है उसको भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो जो हमारा मोबाइल फ़ोन है वो स्मार्टफोन है। ओके, तो इसमें हम बहुत सारे फंक्शंस जो होते हैं उनका यूज़ करके अपने डेली लाइफ को बिल्कुल आरामदायक बना सकते हैं। जैसे हम इसमें अलार्म भी सेट कर सकते हैं, हम फ़ोन में टाइम भी देख सकते हैं। Okay, we can make phone calls, send messages, click photographs and send emails and videos through smartphones. तो स्मार्टफोन की हेल्प से हम फ़ोन कॉल कर सकते हैं, ठीक है, हम मैसेज भी सेंड कर सकते हैं और हम अपनी जो फ़ोटोग्राफ्स हैं वो भी क्लिक कर सकते हैं, सेल्फी लेते हो ना, और जो मैसेज हैं यानी कि ईमेल है वो भी सेंड कर सकते हैं, वीडियो भी सेंड कर सकते हैं और अगर कोई दूसरा भी हमें सेंड करता है तो हम उसको रिसीव कर सकते हैं। Okay, we pay for calls according to the distance, और हमें कॉल्स का पे करना पड़ता है, इसके पैसे लगते हैं, लेकिन वो डिस्टेंस के अकॉर्डिंग हमें पे करना पड़ता है। ओके, तो इसमें तीन टाइप की फ़ोन कॉल्स होते हैं, कौन कौन से? एक तो लोकल, एक एसटीडी और एक आईएसडी। लोकल यानी कि वो कॉल जो हम अपने शहर के अंदर ही करते हैं, और एसटीडी यानी कि जो हम दूसरे शहर में करते हैं, और आईएसडी यानी कि जो हम दूसरी कंट्री में करते हैं फ़ोन कॉल्स, ठीक है, यानी कि दूसरे देश में फ़ोन कॉल के लिए आईएसडी कोड लगता है और जो हमारा अपने दूसरे शहर के लिए एसटीडी कोड लगता है और हमारा शहर के अंदर लोकल फ़ोन कॉल्स होते हैं। Okay, there are three types of calls, local for calls within the city and STD for calls outside the city but inside the country and ISD for calls out of the country. यानी कि यहाँ पर हमारे तीन टाइप के कॉल्स होते हैं, लोकल कॉल्स, एसटीडी कॉल्स और ISD calls. Full form of STD is subscriber trunk dialling, subscriber trunk dialling. Okay, and ISD की फुल फॉर्म क्या होगी? International subscriber dialling. ISD stands for international subscriber dialling. Okay, what is more useful, a mobile phone और अ लैंडलाइन फोन? अब आप मुझे बताइए कि which one phone is more useful? Yes, mobile phone, क्योंकि मोबाइल फ़ोन को हम कहीं भी ले जा सकते हैं और कहीं भी किसी से भी बात कर सकते हैं और इसमें बहुत सारे फीचर्स भी होते हैं। हम इसमें फ़ोटोग्राफ्स भी क्लिक कर सकते हैं, हम मैसेज भी सेंड कर सकते हैं, हम ईमेल भी सेंड कर सकते हैं और स्मार्टफोन के तो वैसे भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। अब आप देखो घर बैठे क्लास ले रहे हो तो वो भी हमारा किसकी वजह से पॉसिबल है? यस, इंटरनेट की हेल्प से। और जो हमारा फ़ोन है उसमें हम अपनी ऑनलाइन क्लासेस भी लगा सकते हैं। Okay, I hope you understand. आगे देखिए, radio and television are other forms of communication across large distances. They are also called means of mass communication as they address a large number of people. यानी कि जो रेडियो है, टेलीविज़न है, ये भी हमारे कम्युनिकेशन के माध्यम हैं जिसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा दूर तक जो डिस्टेंस, अ, तक हम क्या कर सकते हैं, अपने जो मैसेज हैं वो भेज सकते हैं और वो रिसीव कर सकते हैं। क्योंकि आपने देखा होगा जो टेलीविज़न है, टेलीविज़न में अलग-अलग जगह से न्यूज़ आती हैं, ठीक है, तो हम घर बैठे ही दूर-दूर तक की खोज खबर रख सकते हैं with the help of means of mass communication. यानी कि कोई भी एक ऐसी न्यूज़ जो हमें बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुंचानी है तो हम मास कम्युनिकेशन का यूज़ करते हैं। जैसे कि आप यूट्यूब पे वीडियोस देखते हो तो यूट्यूब पे जो वीडियोस हैं वो मास कम्युनिकेशन का ही एग्जाम्पल है। ओके, News and events across the world can be viewed or heard exactly when they are happening through these two means. इसमें क्या होता है, यानी कि कहीं भी किसी भी जगह पर जो भी घटना घटित होती है तो उसको हम एग्जैक्टली यूँ का यूँ देख पाते हैं और सुन पाते हैं। Okay, you can see in the picture, यहाँ पर हम जब टेलीविज़न देखते हैं तो टेलीविज़न देखते हैं तो हम वो जहाँ पर ये घटना हो रही है तो उसको हम एक्चुअली देख पाते हैं और सुन भी पाते हैं। Okay, they have helped to make the world a smaller place by bringing people closer. और इसकी हेल्प से जो हमारा जो वर्ल्ड है वो एक छोटा सा प्लेस हमें दिखता है। ऐसा लगता है कि वर्ल्ड बिल्कुल छोटा सा है क्योंकि हमें कोने-कोने की खबर मिल जाती है। ओके, और इसने जो लोगों को आपस में मिला दिया है और भाईचारे की भावना को भी बढ़ा दिया है। Okay, I hope you understand. तो आज हमने क्या पढ़ा? Communication बाय स्पीकिंग और हियरिंग, यानी कि हम सुनकर और बोलकर कैसे कम्युनिकेट करते हैं और इसमें हम कौन-कौन से जो हमारे सोर्सेज हैं उनका यूज़ करते हैं। टेलीफोन्स का, स्मार्टफोन्स का, लैंडलाइन फ़ोन और हमारे जो रेडियो हैं, टेलीविज़न है, उनका यूज़ करते हैं। और जब हम फ़ोन कॉल करते हैं तो हमारे फ़ोन कॉल भी डिस्टेंस के अकॉर्डिंग हमें उनका पे करना पड़ता है, उनके पैसे देने पड़ते हैं। तो हमने तीन टाइप के कौन-कौन से कॉल्स पढ़े, लोकल कॉल्स, एसटीडी कॉल्स और ISD calls. Okay, I hope you understand. Now let's discuss the homework. You will read page number 104 and 105 and you will write plus learn new words of page number 104 and 105 in your fair notebook. Okay, bye. Happy learning.